नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम आधुनिक भारत के इतिहास क्रैश कोर्स को और आगे बढ़ाएंगे तथा आज हम पढ़ने वाले हैं चौथा चैप्टर। इस चौथे चैप्टर का नाम है कर्नाटक का युद्ध। इस युद्ध से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते हैं जो आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट हो सकते हैं, उन सभी को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमारा जो चैप्टर थ्री था उसमें हमने देखा था किस प्रकार से यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन होता है वो, तथा जो यूरोपीय कंपनियां भारत में आती हैं वे किस प्रकार से अपना व्यापारिक कोठी स्थापित करती हैं, अपने व्यापार को इस्टेब्लिश करती हैं भारत में, उनको हमने देखा था। अब हम देखने वाले हैं यहाँ पे कर्नाटक युद्ध के बारे में। कर्नाटक युद्ध, तीन युद्ध लड़े गए थे कर्नाटक के युद्ध, ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन्हीं युद्धों के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये सभी जो तीन कर्नाटक युद्ध लड़े गए थे आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम सिर्फ उन्हीं फैक्ट और पॉइंट को डिस्कस करेंगे यहाँ पे जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी हो सकते हैं। तो आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो आपका कर्नाटक का युद्ध था यह मेनली किसके किसके बीच लड़ा गया था, अंग्रेजों और फ्रांस फ्रांसीसी सेनाओं के मध्य जो है आपका यह जो कर्नाटक का युद्ध था लड़ा गया था। तो सबसे पहली चीज़ आपको ये याद रखनी पड़ेगी कि आपका जो कर्नाटक का युद्ध था यह अंग्रेजी और फ्रांसीसी कंपनियों के मध्य लड़ा गया था। यहाँ पे आप देख रहे हैं व्यापारिक प्रभुत्व की स्थापना के लिए अंग्रेजी और व्यापारिक कंपनियों के बीच दक्षिण भारत में तीन युद्ध हुए जिन्हें हम कर्नाटक युद्ध के नाम से जानते हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, अंग्रेजी कंपनियों और फ्रांसीसी कंपनियों के मध्य जो है यह युद्ध लड़ा गया था आपका कर्नाटक का युद्ध। अब हम बात करेंगे प्रथम कर्नाटक युद्ध के बारे में। तो आपका जो प्रथम कर्नाटक युद्ध था इसकी डेट इंपॉर्टेंट है, वर्ष इंपॉर्टेंट है, 1746 से लेकर 1748 के मध्य आपका जो है प्रथम कर्नाटक युद्ध लड़ा गया था। मेनली आपका जो प्रथम कर्नाटक युद्ध था यह ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का जो युद्ध उस समय यूरोप में चल रहा था उसी को लेकर यह जो कर्नाटक का प्रथम युद्ध है वो भारत में स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं फ्रांस और इंग्लैंड के बीच ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया यहाँ पे है, तो ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर जो युद्ध यूरोप में स्टार्ट हुआ था उसी का प्रभाव जो है भारत में देखने को मिलता है तथा इसी कारण से भारत में जो है भारत में जो यूरोपीय कंपनियां थीं जैसे फ्रांस और इंग्लैंड, इनके बीच भारत में भी युद्ध स्टार्ट हो जाता है। तो जो युद्ध आपका ऑस्ट्रिया में उत्तराधिकार को लेकर शुरू होता है उसका प्रभाव भारत में देखने को मिलता है प्रथम कर्नाटक के युद्ध के रूप में। तो आपका जो प्रथम कर्नाटक का युद्ध था सत्रह सौ छियालीस अड़तालीस के मध्य चला था तथा इस युद्ध की जो समाप्ति है एक्स ला सैपल संधि से हो जाती है। तो ये संधि आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
1748 में इस युद्ध की समाप्ति एक्स ला सैपल संधि से हो जाती है, तो इंपॉर्टेंट है। तथा इसी प्रथम कर्नाटक युद्ध से ही एक और युद्ध जुड़ा हुआ आपका सेंट टोमे का युद्ध, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो आपका जो सेंट टोमे का युद्ध था, यह युद्ध फ्रांसीसी सेना और कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन के मध्य 1744 से उनचास के मध्य लड़ा गया था। तथा इस सेंट टोमे का जो युद्ध था यह आपका संबंधित था प्रथम कर्नाटक युद्ध से। तो यह था आपका प्रथम कर्नाटक युद्ध। ये सारे फैक्ट जो मैंने आपको बताया, इसकी संधि इंपॉर्टेंट है, किसके किसके मध्य लड़ा गया था इंपॉर्टेंट है, तथा इससे जुड़ा कौन सा एक युद्ध है जो प्रथम कर्नाटक युद्ध से संबंधित है, तो आपका सेंट टोमे का युद्ध। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। तथा यह जो प्रथम कर्नाटक युद्ध था, जो ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर युद्ध हुआ था, यूरोप में स्टार्ट हुआ था फ्रांस और इंग्लैंड के बीच, उसी का यह प्रभाव था। इसके बाद सेकंड जो कर्नाटक युद्ध आपका होता है वो होता है आपका सत्रह सौ उनचास से चौवन के मध्य, वर्ष इंपॉर्टेंट है। तथा यह आपका जो द्वितीय कर्नाटक का युद्ध था, यह कर्नाटक और हैदराबाद में सत्ता प्राप्ति के लिए एक प्रकार का संघर्ष था, यानी कि कर्नाटक और हैदराबाद में सत्ता को प्राप्त करने के लिए जो युद्ध स्टार्ट हुआ था उसका नाम था द्वितीय कर्नाटक युद्ध। तो आप इसे याद रखिएगा। उस समय जो फ्रांसीसी गवर्नर था डुप्ले, आप याद रखिएगा जब द्वितीय कर्नाटक युद्ध आपका स्टार्ट हुआ था तो उस समय आपका फ्रांस का गवर्नर था डुप्ले। तो डुप्ले जो था आपका, डुप्ले कर्नाटक के चंदा साहब और हैदराबाद के मुजफ्फर जंग को अपना समर्थन दे रहा था। उनको जो है सत्ता प्राप्त कराने के लिए कर्नाटक में चंदा साहेब को और हैदराबाद में मुजफ्फर जंग को जो है वह शासक बनाना चाहता था डुप्ले। लेकिन जो अंग्रेज थे वे कर्नाटक में अनवरुद्दीन को और हैदराबाद में नासिर जंग को शासक बनाना चाहते थे। इसी कॉन्फ्लिक्ट के चलते जो है द्वितीय कर्नाटक का युद्ध स्टार्ट हो जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा इस द्वितीय कर्नाटक युद्ध की जो समाप्ति होती है पांडिचेरी की संधि से होती है। तो ये संधि इंपॉर्टेंट है। जो आपका द्वितीय कर्नाटक का युद्ध था इसकी जो समाप्ति होती है किससे होती है, तो पांडिचेरी की संधि से होती है। तथा इस द्वितीय कर्नाटक युद्ध में जो फ्रांसीसी सेना थी उसकी काफ़ी ज़्यादा मतलब हानि होती है, फ्रांसीसी सेना इसमें हार जाती है तथा अंग्रेजी जो अंग्रेज जो है अंग्रेजों की सेना इसमें विजयी होती है। तथा इस सेकेंड कर्नाटक युद्ध के बाद जो फ्रांसीसी गवर्नर था डुप्ले उसको वापस बुला लिया जाता है तथा इसके स्थान पर अगला जो गवर्नर आता है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इस प्रकार से पांडिचेरी की संधि से आपका द्वितीय कर्नाटक युद्ध की समाप्ति होती है। अब इसके बाद यूरोप में एक सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ हो जाता है तथा यूरोप में जो सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ होता है उसी का प्रभाव फिर से भारत में देखने को मिलता है तथा इसी कारण से भारत में तृतीय कर्नाटक युद्ध की भी शुरुआत हो जाती है सत्रह से लेकर सत्रह तक आपका तृतीय कर्नाटक युद्ध चलता है। यूरोप में जो आपका सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ होता है उसी के चलते भारत में तृतीय कर्नाटक युद्ध का भी प्रारंभ होता है। तथा इस युद्ध से जुड़ी एक इंपॉर्टेंट लड़ाई है वांडीवास का युद्ध। तथा यह जो आपका वांडीवास का युद्ध था इसने फ्रांसीसी कंपनी के भाग्य का जो है निर्धारण किया। इस वांडीवास के युद्ध में जो फ्रांसीसी सेना थी उसकी पराजय बुरी तरह से होती है तथा उसका जो अस्तित्व है भारत से लगभग समाप्त हो जाता है। तथा जो फ्रांसीसी सेना थी भारत में एक व्यापारिक केंद्र बनकर रह गई इस वांडीवास के युद्ध में हारने के बाद। तो आप जनवरी 1760 में आपका वांडीवास का युद्ध होता है तथा इस वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजी सेना का जो नेतृत्व है कौन करता है, इसे आप याद रखिएगा। इस वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजी सेना का जो नेतृत्व वह करता है आयरकूट के द्वारा किया जाता है। आयरकूट करता है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व और आपका फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व कौन करता है, तो ठीक है मैंने आपको बताया था इससे पहले सेकेंड कर्नाटक वाद्य में जो डुप्ले था उसको वापस बुला लिया जाता था। डुप्ले के बाद जो नया गवर्नर आता है फ्रांस का बनकर फ्रांसीसी सेना का, वो होता है आपका कौन, तो लाली। तो लाली जो है थर्ड कर्नाटक वार का फ्रांस की तरफ से नेतृत्व करता है। तो ये दोनों आपको याद रखना है। वांडीवास की लड़ाई में आयरकुट नेतृत्व करता है अंग्रेजों की सेना का और लाली जो है फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व करता है। तथा इस युद्ध में फ्रांसीसी सेना की बुरी तरह से पराजय होती है तथा पेरिस की संधि से इस युद्ध की समाप्ति हो जाती है। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा इस युद्ध की समाप्ति के बाद जो आपकी फ्रांसीसी कंपनी थी भारत में सिर्फ व्यापारिक केंद्र के रूप में कार्य करने लगती है तथा लगभग जो फ्रांसीसी कंपनी का अस्तित्व था वह भारत से समाप्त हो जाता है इसी तृतीय कर्नाटक युद्ध में, जिससे जुड़ा एक युद्ध है आपका वांडीवास का युद्ध। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। तथा एक और इंपॉर्टेंट परिणाम होता है आपका तृतीय कर्नाटक युद्ध का, जो आपका पेरिस का समझौता होता है, यानी कि पेरिस की जो संधि होती है सत्रह में, इस समझौते के तहत फ्रांसीसियों की भारत स्थित सभी जो फैक्ट्रियां हैं वह वापस लौटा दी जाती हैं और उनके किलेबंदी के अधिकार को अंग्रेजों ने छीन लिया इस पेरिस समझौते के तहत। तो दोस्तों यहाँ पे हमने तीन इंपॉर्टेंट जो कर्नाटक युद्ध लड़े गए थे फ्रांसीसी सेना और अंग्रेजी सेना के मध्य, उसको हमने यहाँ पे बिल्कुल शॉर्ट में डिस्कस कर लिया है। इसका पीडीएफ आपको हमारा जो Telegram channel है वहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तथा अगला हमारा जो लेक्चर होगा उसमें हम देखेंगे और आपका जो दो इंपॉर्टेंट युद्ध हुआ था जिसने अंग्रेजी सेना के प्रभुत्व को भारत में पूरी तरह से स्थापित कर दिया था। पहला युद्ध आपका हुआ था प्लासी का युद्ध और दूसरा आपका हुआ था कौन सा युद्ध, तो दूसरा आपका हुआ था युद्ध बक्सर का युद्ध। तो हमारा अगला जो चैप्टर होगा उसमें हम देखने वाले हैं प्लासी के युद्ध और बक्सर के युद्ध को। तो आज के लिए बस इतना ही, बिल्कुल ये छोटा सा वीडियो था, हमने सिर्फ उन्हीं पॉइंट और फैक्ट को डिस्कस किया है जो आपके एग्जाम के लिए जरूरी हो सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, कल हम फिर मिलेंगे एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.